Hello friends, welcome back to my channel. और अभी आप सब लोग जानते हैं कि समर सीजन चल रहा है और ऐसे में ice cream की बात ना हो ये तो हो ही नहीं सकता। लेकिन मैं यहाँ पे उस ice cream की बात नहीं कर रही हूँ जो मार्केट में मिलती है, क्योंकि उसमें न जाने कितने सारे केमिकल्स यूज होते हैं। अब आप सोचेंगे कि मार्केट की ice cream में बुराई क्या है, उसमें थोड़ी सी शुगर ही तो ज़्यादा है। नहीं, अगर ऐसा अगर आप सोच रहे हैं तो आपने उसके इंग्रेडिएंट चेक नहीं किए, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में trans fatty oil, emulsifier, stabiliser and artificial flavour and artificial colours use होते हैं, जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। वैसे आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक आसान और एक यूनिक तरीका जिससे आप घर में home made healthy and tasty ice cream बना सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
इस ice cream को बनाने के लिए मैंने लिया है एक गिलास मिल्क। ये अप्रोक्स ढाई सौ एम एल के आसपास है। और अब मैं लूँगी एक कढ़ाई और गैस ऑन करके मैं ये मिल्क जो है वो इस कढ़ाई में डाल दूँगी और इसको उबालूँगी तब तक जब तक कि ये आधे से कम ना रह जाए। आपको भी इसको इस तरीके से उबालना है ताकि हम इसकी एक गाढ़ी रबड़ी टाइप पेस्ट तैयार कर पाएँ। ठीक है, इसके अलावा मैंने एक बाउल लिया है और बाउल में मैंने डाली है सात से आठ किशमिश और इसके बाद मैं इसमें कट कर लूँगी पाँच से सात बादाम और पाँच से सात काजू, क्योंकि ये जो है वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं ये नट्स, सो मैंने इनको इंक्लूड किया है। आप भी सेम ऐसा ही इंक्लूड कर सकते हैं। और ये देखिए हमने काट के इनका तैयार कर लिया है पाउडर। और इसके बाद मैंने दो इलायची ली है, क्योंकि इलायची जो होती है वो खुशबू के लिए भी अच्छी होती है और हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है। इसको भी मैं पीस के इसका पाउडर तैयार कर लूँगी। और पाउडर तैयार करने के बाद मैं इसमें दो तीन बादाम और दो तीन काजू भी इसके साथ पीस लूँगी, सो that कि दूध जब, जब इसको दूध में डालूँगी तो दूध को गाढ़ा होने में हेल्प मिलेगी। अब मैंने ये सारा पाउडर जो मैंने तैयार किया था वो मैंने इसको मिल्क में डाल दिया है और देखिए हमारा मिल्क जो है वो अभी आधा रह गया है। अभी ये जो ड्राई फ्रूट्स कट किए हुए हैं ये भी मैं इसमें मिला दूँगी और अभी मुझे इसको और उबालना है ताकि एक गाढ़ी रबड़ी टाइप पेस्ट तैयार हो जाए। इसमें मैंने दो चम्मच शुगर इंक्लूड करी है। अगर आप चाहें तो शुगर डालिए, अगर आम मीठा होता है वैसे भी तो शुगर की आपको इतनी इस ice cream में ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन मैंने जस्ट ice cream मीठी होती है तो मैंने डाल दी। अब हम एक आम लेंगे और आम को हम ऊपर से इस तरीके से इसकी कैप को काट देंगे। देखिए जैसे मैं काट रही हूँ वैसे ही आपको काटना है। अब मैंने ये कैप हटा दी है इसके ऊपर की। अब ये जो आपको गुठली दिखाई दे रही है, ये गुठली जो है वो हम इस आम के अंदर से निकाल लेंगे। ये देखिए थोड़ी सी मेहनत लगती है इसमें, बट गुठली निकल जाने के बाद ये बहुत ही अच्छी वाली ice cream इससे रेडी हो जाएगी। गुठली पर जो पल्प लगा हुआ है वो आपको आम के अंदर ही डाल देना है। देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ, ये हो गया है हमारा आम पल्प वाला रेडी।
और ये हमने रबड़ी तैयार कर ली है। देखिए ये रबड़ी बहुत ही अच्छी तैयार हुई है। अब इसको हम आम में से मैंने इस पल्प को निकाल के अलग एक बाउल में निकाल लिया है। अभी तक आप याद रखिएगा कि मैंने इस आम को पील नहीं किया है, यानी कि मैंने इसका छिलका नहीं उतारा है। अब मैं इसे एक कप में रख दूंगी, इसी में मुझे ये ice cream जमानी है, इसलिए आप भी ऐसा ही कोई बर्तन ले सकते हैं जिसमें आपको ice cream जमानी है। अब मैं इस रबड़ी को इस आम के अंदर फिल करूँगी और फिर उसके बाद मैं एक चम्मच ये आम का जो पल्प मैंने अलग से कर रखा है, अलग कर रखा था, उसको मैं डाल दूँगी। अब मैं इसमें दो चम्मच रबड़ी फिर से फिल कर दूँगी और इसके बाद मैं ये जो बचा हुआ पेस्ट तैयार किया हुआ मेरा पल्प रखा हुआ है यहाँ पे, अब इस पल्प को मैं इस आम में डाल दूँगी। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सी ice cream लग रही है ये। अब ये जो हमने शुरुआत में कैप काटा था हमने, अब उस कैप को हम इस पर लगा देंगे और अब हम इसको सात से आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में रख। ये देखिए ये हमारी ice cream जो है वो जम के तैयार हो चुकी है। अब इस ice cream को निकालने के लिए मैं एक पानी का बाउल लेकर आऊँगी, उसमें इस कप को रखूँगी। अप्रोक्स दो मिनट आपको रखना है और ये आम जो है वो इजीली इसमें से कप में से निकल जाएगा। ठीक है, ये देखिए ये आम इजीली निकल गया है और ये ice cream अच्छे से जम चुकी है। अब हम एक प्लेट लेंगे और इसके ऊपर की जो बर्फ़ ये जो लगी है वो हटा देंगे। अब हम इसकी कैप हटाएंगे और कैप हटा के हम इस कैप के ऊपर का जो आम का छिलका अभी तक हमने जो निकाला नहीं था, आम को पील नहीं किया था हमने, ये अब हम पील कर लेंगे। ठीक है, यानी कि अब हम आम को अच्छे से छील देंगे और छीलने के बाद आपको इस पूरे आम को अच्छे से ऐसे छील लेना है। ये छील लेना है और फिर आपकी ice cream रेडी हो जाएगी। ये एक यूनिक ice cream मैंने तैयार करी है। ये Healthy भी है, टेस्टी भी है, ये 100% नेचुरल है और आपको पता है कि इसमें आपने कौन सा इंग्रेडिएंट यूज़ किया है। इसमें कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट नहीं है जो हेल्थ के लिए हार्मफुल है। बजाय इसके कि बाज़ार से आप ice cream ला के खाइए, आप घर में इस तरीके से ice cream बना सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है, मैंने खुद ने इसको ट्राई किया है, तभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अब आपको इसको छोटे-छोटे स्लाइस में, गोल-गोल स्लाइस में आपको इसको काट लेना है। देखिए ये इस तरीके से, जैसे मैं आपको काट के बता रही हूँ, आप इस तरीके से इसको काट लीजिए। और आप ऐसा, मैंने ये सिर्फ एक आम की ऐसी ice cream जमाई है, आप चाहें तो तीन चार कप में चार पाँच आम की ice cream इस तरीके से जमा, जमा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और ये हेल्थ के लिए भी अच्छी है। सो, आप बताइएगा मुझे कि अगर आपने अपने घर में ये ice cream ट्राई की है और बना के देखी है तो आपको ये कैसी लगी। अच्छी लगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस तरीके से आप इसको गार्निश कर सकते हैं और ये हमारी ice cream रेडी हो चुकी है जो 100% Natural Ingredients से बनी है।
आपको आज का मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन पर क्लिक कर दीजिए सो that कि आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाए। और अगर आप ये रेसिपी अपने घर में ट्राई करते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे टैग करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलती हूँ मैं, नेक्स्ट मिलूंगी ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।